Friends, welcome back to study with Tiwari channel. तो बच्चों, इसमें हम व्याकरण के महत्वपूर्ण दस क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे। इसमें मैंने ग्रामर का, ग्रामर के प्रत्येक टॉपिक से टॉपिक्स से आपके लिए क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो अति महत्वपूर्ण हैं, तो आप क्लास में लास्ट तक बने रहें। तो बच्चों, कोई ज़्यादा मैंने क्वेश्चन ऐड नहीं किए हैं, ओनली दस क्वेश्चन हैं, अति महत्वपूर्ण हैं। प्रत्येक क्वेश्चन की मैं आपके सामने व्याख्या करूंगी जिससे आप नहीं रहे। यदि आप यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली नई जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं इसमें हम पहले क्वेश्चन से। किस विकल्प में व्याकरणात्मक दृष्टि से अशुद्ध शब्द है? तो बच्चों, मैंने आपको हमेशा कहा है, क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है उसको आप रेखांकित करें। तो इसमें पूछा क्या जा रहा है? अशुद्ध शब्द। क्या पूछा जा रहा है बच्चों? अशुद्ध शब्द। तो इस पर आप रेखांकित करें अशुद्ध शब्द। तो इसमें देखते हैं, पीछे से हम डिलीट करते हुए राइट आंसर पहुंचे। अकाल, ये तो आपने नॉर्मली पढ़ा होगा, अकाल सूखा, तो ये तो बिल्कुल सही है। इसमें पूछा है अशुद्ध। ईसाई, ये भी बिल्कुल सही है। इलायची, ये भी बिल्कुल सही है। दो प्रकार की इलायचियाँ होती हैं, छोटी और बड़ी। तो जब तीन ऑप्शन को हमने निकाल लिया, पहला, दूसरा सही, तीसरा सही और चौथा सही, तो इसमें फर्स्ट विकल्प बचा, तो ये तीनों सही हैं, तो ये कैसा है? गलत। कहने का मतलब है ये कैसा है? अशुद्ध। तो ये अशुद्ध क्यों है, इसका मैं आपको बताती हूँ। बच्चों, जब भी दवाइयाँ, दवाई प्लस या, तो इसमें जो ई आता है, दीर्घ ई आती है, वो ये प्रत्यय के योग से किसमें कन्वर्ट हो जाती है? ये में। जैसे मैंने लिखा इकाई, इकाई को हम सिंगल लिखेंगे तो इकाई यही आएगी, लेकिन मैंने इकाई में जोड़ दिया इया प्रत, तो क्या बनेगी बच्चों? वो इकाइयाँ, छोटी ई में कन्वर्ट हो जाएगी। उसी प्रकार से ये दवाइयाँ हैं, तो ये बना है दवाई प्लस या, तो इसमें बड़ी ई आई है, लेकिन इसमें आना क्या चाहिए था? शुद्ध रूप क्या बनता है इसका? ये बनता दवाई या। तो अशुद्ध कौन सा हुआ इसमें बच्चों? अशुद्ध कौन सा हुआ? फर्स्ट विकल्प। अगला देखते हैं, किस विकल्प में किस विकल्प में अनुपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो तीन विकल्प ऐसे होंगे बच्चों जो जिसमें अनुपसर्ग नहीं होगा, और एक विकल्प ऐसा होगा जिसमें अनुपसर्ग होगा। देखते हैं इसमें देखो उक्त सभी, ऐसा तो संभव है नहीं है कि चारों में हो, तो ये तो ऑप्शन कट गया। इसमें देखते हैं अन, देखो बच्चों ये मैंने हमेशा बताया इसमें विसर्ग लगा हुआ है, माफ करना, इसमें क्या लगा हुआ है? हलंत। तो ये किसका है? तत्सम का। कहने का मतलब है तत्सम किसमें होते हैं? संस्कृत का उपसर्ग है ये। किसका है बच्चों? संस्कृत का। तो देखते हैं इसमें हम कि अनमोल में कौन सा हुआ अन, तो इसमें पूछा है अन, ये डिलीट। अन्वेषण में कौन सा हुआ बच्चों? इसमें हो रही है यड़ संधि। अनु, अन्वेषण में कौन सा होगा बच्चों? अन्वेषण में कौन सा होगा? अन्वेषण में होगा अनु। अन्वेषण में कौन सा होगा बच्चों? अनुधन एषण, अनुधर एषण। तो इसमें ये भी नहीं है, ये ऑप्शन भी क्या हो गया? डिलीट हो गया। तो इसमें ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो राइट आंसर तो हो गया दो नंबर विकल्प, क्योंकि इसमें है अन धन एक, अन धन एक। तो आप देख सकते हैं इसमें क्या आया है? अन। तो राइट आंसर दो विकल्प। अगला देखते हैं तीसरा क्वेश्चन इसमें, महात्मा गांधी ने भारत को आजाद कराया वाक्य में महात्मा शब्द में, कौन से शब्द में? महात्मा शब्द में संज्ञा का भेद है। तो इसमें पूछा है महात्मा जातिवाचक, दूसरा है व्यक्तिवाचक, तीसरा है भाववाचक और चौथा है संबंधवाचक। आई होप आपने सोच लिया होगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बच्चों मैं आपको एक नियम बताती हूँ संज्ञा की पहचान का, कि जब भी महात्मा शब्द, वैसे तो क्या है महात्मा गांधी, जब भी कोई शब्द, जब भी कोई शब्द व्यक्ति विशेष के लिए रूढ़ हो जाता है तो वो किसमें चला जाता है बच्चों? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। क्योंकि यदि मैंने बोला जैसे कि नरेंद्र मोदी एक मितव्ययी शासक हैं, तो ये नरेंद्र मोदी किसमें जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दो नंबर विकल्प। अगला देखते हैं नेक्स्ट, किस कारक की विभक्तियों का प्रयोग सर्वनाम शब्दों के साथ नहीं होता है? तो पहला है कर्म, दूसरा है संप्रदान, तीसरा है संबोधन, चौथा है अधिकरण। तो आपको पता होगा किस कारक की विभक्ति का प्रयोग नहीं होता है, सर्वनाम शब्दों के साथ नहीं होता। तो किसका नहीं होता बच्चों? संबोधन। किसका नहीं होता बच्चों? संबोधन। आपको पता होगा कर्ता कारक से लेकर अधिकरण कारक तक के प्रयोग, अधिकरण कारक की विभक्तियों का प्रयोग सर्वनाम के साथ होता है। लेकिन संबोधन, संबोधन जानते हो ना आप, हे ओ अरे होते हैं, इसका प्रयोग सर्वनाम शब्दों के साथ नहीं होता है। तो इसका राइट जो आंसर हुआ वो क्या हुआ बच्चों? तीसरा विकल्प। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तीसरा देखते हैं, माफ़ करना, पांचवा ऐसे आ गया, नौवा, पांचवा था ना हमारा। कौन सा कौन सा शब्द, ये नहीं होगा बच्चों, माफ करना एक सेकंड। पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पांचवा। निम्न में से कौन सी क्रिया कर्म की अपेक्षा रखती है? पहला है दौड़ना, दूसरा है रूठना, चौथा है, तीसरा है मुस्कुराना और चौथा है पीना। तो बच्चों कर्म की अपेक्षा रखती है, इसमें पूछा क्या जा रहा है? कर्म की अपेक्षा। तो कर्म का मतलब हो गया सकर्मक क्रिया। कौन सी क्रिया हो गई बच्चों? सकर्मक। तो से माने साथ में और कर्म माने कर्म, जिसके साथ में कर्म हो, तो कर्म की क्या रख रही है ये? अपेक्षा। तो इसमें कौन सा होगा? दौड़ना तो होगा नहीं, ये तो कैसी क्रिया है? अकर्मक। रूठना भी अकर्मक और मुस्कुराना भी अकर्मक। जैसे मैं पानी पीता हूँ, मैं पानी पीती हूँ, वह पानी पीता है, तो क्या पीता है? पानी। तो इसमें कर्म की महत्वता है, इसमें कर्म की अपेक्षा है। तो इसका राइट जो आंसर होगा वो क्या होगा बच्चों? फोर्थ विकल्प, फोर्थ विकल्प। अगला देखते हैं नेक्स्ट, पांचवा हो गया, छठा। निम्न में से किस विकल्प में अव्यय का भेद नहीं है? अव्यय का मतलब समझ रहे हो ना आप? अव्यकारी शब्द। पहला है क्रिया विशेषण, दूसरा है विसर्ग बोधक, तीसरा है संबंध सूचक और चौथा है समुच्चय बोधक। तो ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, आपको पता होगा अव्यय के कितने प्रकार होते हैं बच्चों? चार। कितने प्रकार होते हैं? चार। तो इसमें क्रिया विशेषण होता है पहला, दूसरा होता है संबंध बोधक, तीसरा होता है समुच्चय बोधक और चौथा होता है एक विस्मय आदि बोधक, विस्मय आदि बोधक। विसर्ग बोधक कोई प्रकार नहीं होता, नहीं होगा। ये कैसा होगा? नहीं। तो इसका नहीं, विसर्ग बोधक नहीं होता। चार होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध सूचक, समुच्चय बोधक और विस्मय आदि बोधक। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? सेकंड विकल्प। अगला देखते हैं, सातवां। लड़कियाँ शांति से बैठी हैं वाक्य में किस क्रिया का, क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है? तो बच्चों मैं आपको बता देती हूँ, जब भी आपसे काल बोध, कालवाचक का प्रश्न किया जाए वाक्य में, तो आप क्वेश्चन करना वाक्य में कब से, किससे होगा? कब से। और यदि स्थानवाचक है तो क्वेश्चन किया जाएगा कहाँ से, किससे, कहाँ से। और रीतिवाचक है तो क्वेश्चन किया जाएगा कैसे से, किससे, कैसे। और परिणामवाचक है तो क्वेश्चन किया जाएगा कितना से, किससे, कितना, कितना से। तो इसमें पूछा लड़कियाँ शांति से बैठी हैं, तो आप देखते चलो कब बैठी हैं, नहीं आ रहा आंसर। कहाँ बैठी हैं, नहीं आ रहा। परिणाम कितना, नहीं आ रहा। तो इसमें आप देख सकते हो लड़कियाँ, मैंने पूछा रीतिवाचक में कैसे से क्वेश्चन करो, लड़कियाँ कैसे बैठी हैं? शांति से बैठी हैं। आंसर मिला आपको, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तीन नंबर विकल्प, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो बच्चों मैंने आपको बता दिया कालवाचक जब भी वाक्य आए तो क्वेश्चन किससे करना है आपको? क्वेश्चन किससे करना होगा? कब से। किससे करना होगा बच्चों? कब से। किससे? कब से। और स्थानबोधक कहाँ से? स्थानबोधक का कहाँ से? और रीतिबोधक का कैसे से? और परिणाम बोधक का कितना से? I hope आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, लिंग का शाब्दिक अर्थ क्या है? पहचान, निशान, चिन्ह, उक्त सभी। तो आप जानते हैं लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। हिंदी में, संस्कृत में कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? तीन, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसक लिंग। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? तीनों ही प्रकार होते हैं, पहचान भी होती है, निशान भी होता है और चिन्ह भी। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ बच्चों? फोर्थ विकल्प। अगला देखते हैं, झगड़ा, झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, वाक्य में कारक है, कौन सा कारक है? तो बच्चों देखो इसमें आया है मेरे, इसमें क्या आया है? झगड़ा मेरे और उसके मध्य, दो, दो व्यक्तियों के मध्य संबंध बताया जा रहा है इसमें मेरे। और आपको पता होगा संबंध कारक के जो चिन्ह हैं, संबंध कारक के जो चिन्ह हैं वो क्या है? संबंध कारक के चिन्ह क्या है? रा, री, रे, ना, नी, ने, ये होते हैं। तो इसमें आया है मेरे, रे आया है इसमें, क्या आया है बच्चों? रे, रे, मेरे। तो ये किसमें जाएगा? संबंध कारक में। किसमें जाएगा बच्चों? संबंध कारक में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? संबंध कारक। अगला देखते हैं, इसमें लास्ट क्वेश्चन है, विराम का अर्थ क्या है? विश्राम, ठहराव, रुकना या उक्त सभी। तो आपको पता होगा विराम का अर्थ क्या होता है, विराम लेते हैं हम, तो इसका अर्थ विश्राम भी होता है, ठहराव भी होता है और रुकना भी होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? फोर्थ विकल्प। तो बच्चों मैं आपसे आशा करती हूँ ये थे टेन क्वेश्चन। तो आप कमेंट बॉक्स में अपने अपने आंसर बताना कि आपके टेन में से कितने सही हुए, आठ हुए या सात हुए या छः हुए या दस के दसों हुए, तो बताना कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना कि मेरे इतने सही हुए मैम। यदि आपके इसमें मैं आपको बताती हूँ औसत कितने सही होने चाहिए, तो बच्चों ये हार्ड क्वेश्चन नहीं थे, तो लगभग आपके सात व आठ के बीच में तो सही होने ही चाहिए, सात या फिर आठ के बीच में तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। यदि इससे नीचे सही हो रहे हैं तो आपको मेहनत करने की आवश्यकता है, तभी आप मंजिल तक पहुंच सकते हो। तो बच्चों ये थे दस क्वेश्चन। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से दस क्वेश्चन देखेंगे।
ग्रामर से संबंधित टोटल ग्रामर से लिए मैंने ये क्वेश्चन, और भी ग्रामर के क्वेश्चन जैसे कि इसमें एकल शब्द, विलोम शब्द नहीं लिए हैं मैंने। अगली नेक्स्ट जो वीडियो बनेगी उसमें मैं आपके लिए इससे भी संबंधित क्वेश्चन रख दूंगी। और आप कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे, या इसमें यदि आपको अच्छे नहीं लगे हैं तो मैं आपके लिए और भी अच्छे क्वेश्चन लाने की कोशिश करूंगी। तो प्लीज़ गाइज वीडियो को आप शेयर किया करें और सब्सक्राइब कर लें। यदि आपने न्यू सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्लास से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच बच्चों, थैंक यू। क्लास से जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच बच्चों, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care all of you.